गुद मॉर्निंग दियर इस्टोरेंट्स, वेलकम बैक तो यूर जीके क्लास, तोड़े वी आर गोइंग तो डिसकर्स चेप्टर 23, चेप्टर नम इस लेंग्वेज, मीज भाशा, नौ लेस्ट चेप्टर, लेंग्वेज इस हाव पीपल कम्निकेट, भाशा वह है जिससे प दुनिया भर में लगबग को मिलाकर 7,100 लेंग्वेज हैं जिसमें से की 100 को ही पुछलों के द्वारा बोली जाती है, इस लेंग्वेज ओफन साउंड वेरी डिफ्रेंट फॉम वन एन अदर एंड के लिटेंग्वेज ये भाशाएं अकसार एक दूसरे से बहुती अलग ल अलग दिख सकती है, now the most spoken language, मी सबसे ज़्यादा बोले जाने बाली भाशाएं, there are almost 7.5 billion people in the world today, आज संसार में 7.5 billion लोग हैं, about one third of them speak one of five languages which are loosed by countries all over the world, इन में से लबक एक तेहाई जो लोग हैं वो 5 भाशाओं में से एक भाशा को बोलती हैं, जिसका उप्यूग दुनिया भर के देशों में किया जाता है, हमारे पूरे वर्ड में बहुत सारी languages बोली जाती हैं, लेकिन कुछ languages हैं जो ज़्यादा बोली जाती हैं, इन में से ज मन्दारिन दुनिया में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाशा है, मन्दारिन चाइनीज लोगों के द्वारा पूरे चीन में बोली जाती है, पूरे चाइना में बोली जाती है, सेकंड लेंग्विज है, स्पैनिश, स्पैनिश is spoken in Spain and parts of South and Central America, Eastern Asia, एंडिल अफ्रीका, स्पैनिश, स्पैन और दक्षिन और मध्य अमेरिका, पूर्बेशिया और अफ्रीका के कुछ हिस्ट्रों में बोली जाती है, लगभग 40.5 करोड लोग स्पैनिश को बोलते है, मन्दारिन को लगभग 95.5 करोड लोग बोलते है, थर्ड लेंग्विज है आपकी इंग्लिश English is now spoken in every continent and in many countries including the US, अंग्रेजी अब हर महादीप में और अमेरिका सहित कई देशों में बोली जाती है, 36 करोड लोग इंग्लिश को बोलते है, फोर्ट लेंग्विज है हिंदी, हिंदी is one of the official language of India, it is also an official language in physics, हिंदी भारत की अधिकारिक भाषाओं में से एक है, यह फिजी की भी एक अधिकारिक भाषा है, लबबग 31 करोड लोग हिंदी को बोलते हैं, अरेबिक, अरेबिक is spoken across North Africa, the Middle East and in many other countries, अर्भी उत्री अमेरिका, अफ्रीका, मद्यपूरूप और कई अन्यदेशों में बोली जाती है, लबबग 29.5 करोड लोग अरेबिक को बोलते हैं, बोलने के अतिरिक्त, कुछ other languages होती हैं, जैसे की sign language, means sarcetic भाषा, people sometimes use hands, shapes, body movement and facial expression to talk rather than spoken language, साकेतिक भाषा हैं, बोली जाने वाली भे भाषा है, जहां पर लोग बोलने के बजाए, कभी कभी बात करने के लिए, अपने हातों के आकार, शरीर के movement और चेहरे के भाव का उप्योग करते हैं, इसे साकेतिक भाषा कहा जाता है, इसे साकेतिक भाषा कहा जाता है, तब उप्योगी है, जब कोई सुन नहीं सकता या बोल नहीं सकता है, इसके अलावा एक और language होती है, dead language, which is, some languages die out when their speakers start using another language, ब्रत्भाषा हैं, जब कुछ ब्रत्भाषा हैं, जैसे कि रोमन सामराज्य में, जिसमें यूरूप का अधिकांश भाग समलिक था, यह अब एक ब्रत्भाषा है, लेकिन फिर भी इसे पढ़ा और लिखा जा सकता है, कुछ भाषा हैं, जब उनके बोलने बाले दूसरी भाषा का इस्तमाल कर देते हैं, एक बार लेटिन भाषा में बात की गए थी, जब किसी एक भाषा को छोड़का दूसरी भाषा का use start हो language, dead language हो जाती है, now I will explain the question answer of this chapter, what is language, भाषा क्या है, answer, a language is a structured system of communication, भाषा एक structured system है, communication का समवाद का, question number two, what are the most spoken language in the world, संसार में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है कौन सी है, answer, five most spoken language in the world are, mandarin, Spanish, English, Hindi and Arabic, now question number three, what is sign language, शाकेतिक भाषा कौन सी होती है, answer, a sign language is a language used by especially by people who cannot hear or speak using the hand to make sign instead of spoken word, साकेतिक भाषा बैभाषा होती है, especially उन लोगों के लिए जो सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते और अपने हाथों का use करते हैं, संकेत के रूप में, शब्दों के जगा, now question number four, what are examples of dead language, dead language के मृत्भाषा के कौन कौन से उधारण है, answer, Latin is one of the most popular dead language, still is used today, other examples of dead language, including संक्रिक, बीबलिक, है विर्यू, मिदल इंग्लिश, पाली, and आर्मेविर्य। So, I hope you all have understand this chapter, keep practice, write down the question answer on your notebook and learn also, thank you.